उत्तराखंड के चमोली जिले में गुरुवार को एक और शव मिलने से आपदा में मरने वालों की संख्या 35 हो गई, जबकि एक सौ उनहत्तर अन्य लोग अभी भी लापता हैं। वहीं ऋषिगंगा नदी में पानी बढ़ जाने के कारण tapovan tunnel में राहत और बचाव अभियान अस्थायी रूप से रोक दिया गया था, लेकिन अब फिर से शुरू हो गया है। उत्तराखंड के डीजीपी अशोक कुमार का कहना है कि निचले इलाकों को खाली करने के आदेश दिए गए हैं।
रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है तो कहा यह जा रहा कि तीन दिन से जो है गलत स्ट्रेटजी के तहत वहां काम हो रहा था, क्या इस बारे में कुछ बताएंगे?
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। हमें <clears throat> ये जो टनल है, एक बड़ी टनल है जो 25 फुट से प्लस डाया की है, डायमीटर की है, बहुत बड़ी है, उसमें जेसी मशीन भी काम कर रही है, जिससे हम मलबा निकाल रहे थे तीन दिन से। उसमें मलबा ख़त्म नहीं हो रहा, मलबा आए जा रहा है। इस बड़ी टनल के ठीक नीचे, ठीक है, एक छोटी टनल है 12 मीटर नीचे, ठीक है, छोटे डाया की है तो बहुत लंबी, पर डायामीटर छोटा है उसका, ठीक। तो वहाँ वो जो है, अब जो आदमी है, जब आपदा के टाइम आदमी भाग करके कहाँ पहुँचता है, ये सब अनुमान है। हमें क्या पता कि वो बड़ी टनल में है, छोटी में, जहाँ उसे कहीं स्पेस दिखेगा वहाँ वहाँ मिल सकते हैं। मतलब 10-20 सेकंड तो मिलता है ना लोगों को, 30 सेकंड है, तो उतने में जाने कहाँ किस कॉर्नर में हो, ये कहना कि वो स्ट्रेटजी गलत थी, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। सिर्फ ये है कि इन्होंने कहा कि हम चूंकि इसमें हमें एंड आगे जाना बहुत ज़्यादा तेज़ी से नहीं पॉसिबल हो पा रहा, तो हम नीचे वाली टनल को खोल में ड्रिल करके देख लेते हैं कि उसमें पानी है, स्लश है, क्या है वहाँ पे, आप समझ गए। तो वो एक स्ट्रेटजी लगाई गई थी और उसके तहत रात्रि, आज रात्रि तीन बजे से सुबह तीन बजे से काम हुआ। तो वो भी अभी प्रेजेंटली अभी थोड़ा रुक गया है क्योंकि वो ड्रिल टूट गया है उनका, तो फिर उसको रिप्लेस करेंगे। तो हमारे जो है ना, वो इधर जो बड़ी टनल को खोलने का प्रोसेस भी जारी रखेंगे और इसको भी एग्जामिन कर सकते हैं कि नीचे की जो टनल है उसमें पानी है या स्लश है या खाली है।
जो डेड बॉडीज रिकवर हुई हैं, जो जो आइडेंटिफाई नहीं हो पाई हैं, उनके लिए क्या कोई डीएनए टेस्ट वगैरह हो रहा है?
सबके डीएनए सैंपल हम प्रिजर्व कर रहे हैं, हर किसी के। चौंतीस में से दस आइडेंटिफाई हुई हैं। बाकी भी सभी परिवारजनों से हमारे जो ऑफिसर्स हैं, डीआईजी लॉ एंड ऑर्डर हैं, हमारे एसपी रुद्रप्रयाग हैं, चमोली हैं, उनके जो व्हाट्सएप नंबर पे डेड बॉडी शेयर की जा रही है, उनकी फोटोज, उसी के माध्यम से पहचान होती जा रही है।